Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। तो आज की दमदार और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे pakistan के मशहूर यूट्यूबर और पत्रकार सोहेब चौधरी को, जो कि इंटरव्यू लेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम आपके लिए चैनल पर डाल चुके हैं, जिसे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था थ्रू मैसेजेस और कमेंट्स। तो इसे भी अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
अब बात आती है बहुत इंपॉर्टेंट, जो सबको सुननी चाहिए। हमारी पूर्व प्रधानमंत्री जिसको हम, जिनको हम आज भी बहुत इज्जत देते हैं और उनको नमन करते हैं, इंदिरा गांधी जी। 1969 से 1971 में अगर हम जाते हैं तो इंदिरा गांधी जी ने बहुत उपद्रव मचाया था। साधु स्लॉटर इंदिरा गांधी जी ने करवाया, सिखों का स्लॉटर इंदिरा गांधी जी ने करवाया, इमरजेंसी इंदिरा गांधी जी ने लगवाया, मीडिया और press media, print media, electronic media की जुबान को कटवाया इंदिरा गांधी जी ने, रेडियो इंदिरा गांधी जी ने बंद करवाया, डीडी न्यूज इंदिरा गांधी जी ने बंद करवाया, सारे विपक्षी दलों को इंदिरा गांधी जी ने जेल भेजवाया, अकेले पार्लियामेंट में बैठ करके Bharat के संविधान के साथ छेड़छाड़ इंदिरा गांधी जी ने किया, जानबूझ करके मुसलमानों, क्योंकि उन्होंने मुसलमान से शादी की थी फिरोज गांधी से, तो इसीलिए इंदिरा गांधी जी ने जानबूझ करके संविधान में छेड़छाड़ करके आतंकी मुसलमानों को संविधान के द्वारा और पावर दे दिया, जानबूझ करके वक्फ बोर्ड बनवा दिया, जानबूझ करके all India Muslim personal law board बनवा दिया, जानबूझ करके देवबंद बनवा दिया, जानबूझ करके कई बड़े लोगों की मृत्यु करवा दी। तो क्या हम उनको भी आतंकवादी बोल दें क्या? नहीं बोलते ना। Honourable former prime minister Indira Gandhi ji ही बोलते हैं ना, है ना, यही ना बोलते हैं। अब आती है बात नेहरू साहब की। अरे भाई, उनको तो इतनी लालच थी वजीर आजम बनने की कि उन्होंने तो हमारे देश के ही टुकड़े कर दिए, Bharat और pakistan बना दिया। जिन्ना चाहता था कि वो वजीर आजम बने और नेहरू चाहते थे कि वो वजीर आजम बने, और, और चेयर का लालच इतना ज्यादा नेहरू को था कि उसने तो देश के ही टुकड़े कर दिए। अब आते हैं राजीव गांधी पर। उन्होंने शाहबानो और सायरा बानो को कलपता हुआ छोड़ दिया, उन्होंने राम मंदिर, राम मंदिर में विवाद पैदा करवा दिया, उन्होंने कई ऐसे बिल है जिसको पास नहीं किया, 33% वुमेन रिजर्वेशन बिल पास नहीं किया। तो क्या करें हम, उनको महिला विरोधी मान लें क्या राजीव गांधी जी को? अब आती है राहुल गांधी जी की बात। राहुल गांधी जी अपने, अपनी विदेश यात्रा में जब भी बाहर जाते हैं, जब छुप कर जाते हैं तो भी Bharat विरोधियों से मिलते हैं, और जब बोल कर जाते हैं तो भी Bharat विरोधियों से मिलते हैं। ऐसे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के लोगों से मिलते हैं जो खुल करके Bharat का विरोध करता है और Bharat के खिलाफ काम करता है विदेश मुल्क में बैठ करके। तो क्या हम राहुल गांधी जी को देश का विरोधी मान लें क्या?
अब आती है बात कि हमारे Bharat की राजधानी दिल्ली में आतिशी मरलीन जो है वो अभी मुख्यमंत्री बन करके बैठी हैं। क्या pakistan को ये बात पता है? बल्कि खुशी होगी pakistan को, जैसे Bharat के मुसलमानों को बहुत खुशी हुई है। आतिशी मरलीन की अम्मी जान जो है वो अफजल गुरु के ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर थी। अफजल गुरु के को जब फांसी की सजा सर्वोच्च न्यायपालिका ने बत-, अ, सुनाया था तो आतिशी मरलीन जो अभी हमारे Bharat की राजधानी दिल्ली की मुख्यमंत्री बनकर के बैठी हैं, वो गई थी प्रेसिडेंट से मिलने के लिए और जाकर के वहां पर गुहार लगाया था उन्होंने कि अफजल गुरु को फांसी नहीं होनी चाहिए, वो उनके लिए हीरो था। और, और हमारे सर्वोच्च न्यायपालिका के हिसाब से अफजल गुरु जो है वो स्टैम्प्ड आतंकी था। हमारे Bharat में जिन मुस्लिम समुदाय ने याकूब मेमन के जनाजे की नमाज को नमाज करवाया और सैलाब की तरह मुसलमान गए, तो हम उनको भी आतंकी मान लें जो जो गए थे। अब आती है बात कि हमारे Bharat में अफजल गुरु के समर्थक है, हमारे Bharat में हसन नसरुल्लाह के समर्थक है, हमारे Bharat में उसामा बिन लादेन के समर्थक है, हमारे Bharat में जाकिर नायक के तीन मिलियन, तीन मिलियन समर्थक है, हमारे Bharat में, आ, आ, हाफिज सईद के समर्थक है, हमारे Bharat में ईरान के आतंकियों के समर्थक है, हमारे Bharat में खालिस्तान के आतंकियों के समर्थक है। तो अगर, अगर Bharat का कोई, कोई समुदाय, कोई एक ग्रुप Lawrence Bishnoi का समर्थक हो रहा है तो खुजली क्यों हो रही है? खुजली क्यों हो रही है भैया? अब आती
नहीं, वो वो तो हर किसी का हक है ना, मतलब कोई किसी को सपोर्ट करे, कोई किसी को पसंद करता है नहीं करता, लेकिन गवर्नमेंट इस चीज को तो नहीं देखती। जो मतलब खास तौर पे अगर हम India की गवर्नमेंट की बात करें, कानून की बात करें, वो तो नहीं देखता कि इसके इतने फॉलोअर्स हैं तो इसने इतनी इसलिए ये गलती की है तो इसके इतने फॉलोअर्स हैं इसे छोड़ दिया जाए, या इसको इतने लोग पसंद करते हैं इसे छोड़ दिया जाए। आपको क्या लगता है जैसे कि मतलब Lawrence Bishnoi का गैंग या ये खुद एक्सेप्ट कर चुका है जी सिद्धू मूसेवाला और इसके अलावा अभी ये अकबर सद, ये बाबा सिद्दीकी, ये चीजें एक्सेप्ट कर सक चुका है, तो क्या अब Lawrence Bishnoi को सजा मिलेगी क्या? इसके ऊपर आपकी क्या ओपिनियन है? गवर्नमेंट मतलब खास तौर पे आपकी ही पार्टी की गवर्नमेंट है India में, तो क्या समझती हैं आपका गवर्नमेंट का क्या स्टांस है Lawrence Bishnoi को लेके, उनकी क्या स्टेटमेंट है?
देखिए, सबसे पहले तो शोएब मैं ये आपको बताऊंगी कि खालिस्तान मूवमेंट चलाने वाले जो सिख हैं, जो अमेरिका के सिटीजन बन के बैठे हुए हैं, जो कनाडा के सिटीजन बन करके बैठे हुए हैं, जो Bharat के सिटीजन हैं ही नहीं लेकिन उनको Bharat में खालिस्तान बनाना है, उनकी क्यों फटी पड़ी है? क्यों डर रहे हैं Lawrence Bishnoi से? <laughs> अरे Lawrence Bishnoi के नाम से पैंट गीला हो जाता है खालिस्तान मूवमेंट चलाने वाले सिखों का।
ठीक है, पन्नू पैंट गीला होता था, निज्जर पैंट गीला होता था, जिसमें तय पैंट गीला हो जाता था। और अब हम तो देख रहे हैं कि जस्टिन ट्रूडो का भी पैंट गीला हो रहा है Lawrence Bishnoi का नाम सुन करके।
ठीक है। और मैं आपको बात बताऊं, शायद आपने कुछ, जी जी, आपने वीडियोस वगैरह या कुछ क्लिप्स देखे हो या ना देखे हो, pakistan के बहुत से ऐसे डॉन हैं जो डॉन कह ले, मैं तो इस चीज को जा, जा, ना प्रमोट करता हूँ ना पसंद करता हूँ।
अब आती है दूसरी बात। अब
गलती तो गलती है, चाहे यहाँ से हो या वहां से हो या वहां का कोई इंसान करे। लेकिन यहाँ के बहुत से ऐसे लोग हैं जो बाकायदा वीडियो कॉल करते नजर आ रहे हैं Lawrence Bishnoi के साथ, दुबई में बैठे हैं। आपके मीडिया ने भी बहुत कवर किया। ए- एक शहजाद भट्टी नाम से या कुछ इस तरीके से, वो ये कह रहे हैं जी हमारा लिंक है Lawrence Bishnoi से। इवन ये भी कह रहे हैं कि हम Salman Khan की और Lawrence Bishnoi की सुलह करवा सकते हैं अगर अ, मतलब दोनों साइड के लोग चाहें तो। आप क्या कहते हैं मतलब Lawrence Bishnoi, मैं तो सिर्फ इस बात से हैरान हूं कि तीस साल का इंसान pakistan, India, इसके अलावा मतलब जहां जहां से आप लोग देख रहे हैं बताइएगा।
पॉसिबल ही नहीं है। मैं आपको मैं आपको
मैं ये समझता हूं कि इस टाइम शायद मोस्ट पॉपुलर अगर लिस्ट में दस मोस्ट पॉपुलर लोगों की लिस्ट बनाई जाए India से, तो Lawrence Bishnoi उसमें से एक नाम होगा। मुझे इस चीज की समझ नहीं आ रही, और है भी जेल में। एक तो होता है ना कि यार बाहर है, कहीं पे है और पूरी गैंग चला रहा है, जेल में बैठ के कैसे पॉसिबल हो सकता है?
2015 से जेल में है, 2024 आ चुका है और साबरमती जेल में, सेंट्रल जेल में है। देखिए Lawrence Bishnoi जो है शोएब, वो मर्द का बच्चा है, वो मर्द का बच्चा है। वो अगर कुछ करता है तो वो उसका रीजन भी बताता है और एक्सेप्ट भी करता है।
तो एक्सेप्ट
देखिए मैं किसी क्रिमिनल को ना ही प्रमोट कर रही हूँ और ना ही,
मैं मैं यही क्वेश्चन करने वाला था आपसे कि आप क्या फिर सपोर्ट करती नजर आ रही हैं Lawrence Bishnoi?
नहीं नहीं नहीं, मैं किसी क्रिमिनल को ना ही प्रमोट कर रही हूँ और ना ही सपोर्ट कर रही हूँ, बिल्कुल नहीं कर रही हूँ।
हाँ। बिल्कुल।
और कल को अगर इस इस देश की सर्वोच्च न्यायपालिका उसको फांसी सुनाए, उसको डेथ पेनल्टी दे, उसमें कम से कम आतिशी मर्लिन की अम्मा की तरह मैं जाकर के राष्ट्रपति को तो नहीं लिख करके दूंगी कि इसको फांसी मत दो। लेकिन इस देश में अगर अफजल गुरु के समर्थक Bharat की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री बन सकते हैं, तो कल को Lawrence Bishnoi का समर्थक भी किसी स्टेट का मुख्यमंत्री बन ही सकता है। इसमें क्या दिक्कत है? हम हमारा देश जब इतना कुछ बर्दाश्त कर रहा है कि अफजल गुरु के समर्थक की बेटी, अफजल गुरु के आतंकी संगठन की बेटी दिल्ली की मुख्यमंत्री बन करके बैठ गई है, तो कल को पंजाब का मुख्यमंत्री Lawrence Bishnoi का भाई, बेटा, भतीजा कोई भी बन सकता है।
लेकिन जिस तरीके से Lawrence Bishnoi को फॉलो किया जा रहा है, फॉलोअर्स बढ़ते नजर आ रहे हैं मुझे तो सोशल मीडिया पे दिन ब दिन, खासतौर पे India से फॉलोअर्स बढ़ते नजर आ रहे हैं। आपको नहीं लगता जो यंगस्टर्स होते हैं, यूथ होती है, वो उनका उनकी जो सोच है बहुत जल्द वो ऐसा अ, मतलब जैसा उनको सामने दिखता है वो वैसा बनना चाहेंगे। वो कहेंगे हाँ भाई हमने भी अगर इंसाफ लेना है तो अपने तौर पे ही हम अपना पावर में आए, अपना कोई गैंग बनाए, अपना कुछ इस तरीके से अपना सेटअप बनाए और हम भी अ, जैसा वो अ, Lawrence Bishnoi है वैसा ही हम भी बन जाएंगे। तो इस तरीके से आप लोगों का मतलब आपके कंट्री का ही जी।
क्या शोएब आपके यहाँ सारे नौजवान लड़के हाफिज सईद बन गए?
क्या आपके यहाँ pakistan इस्लामिक देश में सारे नौजवान लड़के अजमल खसब बन गए? क्या आपके यहाँ सारे नौजवान लड़के दाऊद इब्राहिम बन गए? नहीं बने ना, नहीं बने ना।
बिल्कुल।
सबको पता होता है कि उसको अपनी अपने करियर में, अपने फोकस में क्या करना है, क्या नहीं करना है। और मुझे आ, आ, मुझे ये कहने में बिल्कुल भी हिचकिचाहट नहीं हो रही है कि पहली बार एक ऐसा व्यक्ति गैंगस्टर बन करके सामने आया है उस जिससे वो लोग कांप रहे हैं जिन्होंने इस देश का बहुत बुरा किया।
ठीक है।
इस देश का अच्छा और बेहतरीन करने वाले लोग बहुत सुकून में, बहुत शांति में है। मुझे पता है Lawrence Bishnoi मुझे कभी नहीं मारेगा, वो कभी नहीं मारेगा, क्योंकि मैं राष्ट्र की पुत्री हूं। लेकिन सलमान खान क्यों डर रहा है? क्योंकि वो जिन लोगों को प्रमोट करता है वो उससे वो लव जिहाद करवाता है। जिन लोगों को जिन लोगों को वो स्टार बनाता है उससे वो सनातन धर्म की देवी देवताओं को डिफेम और बेइज्जत करवाता है। सलमान खान जिन लोगों को प्रमोट करता है, सना खान, उसको वो pakistan के मुफ्ती तारिक जमील का की स्लीपर सेल बनवाता है। सलमान खान बीइंग ह्यूमन करके एक एनजीओ खोलता है और पूरे देश और दुनिया से चंदा उठा करके, फितरा ज़कात उठा करके अपनी जिंदगी को लैविश करता है। सलमान खान क्या कर रहा है ये सबको पता है।
ठीक है, इसके ऊपर तो मैं ये कहना चाहूंगा कि जाहिर बात है हर एक की अपनी अपनी पसंद है। और अ, सलमान खान के हवाले से जो हमने सुना है, हम गलत भी हो सकते हैं क्योंकि मैं तो पाकिस्तानी हूँ, pakistan में रहता हूँ, ना India में अभी तक आया हूँ। जो मीडिया पे देखता हूँ वही उसके हवाले से अपनी एक ओपिनियन रखता हूँ कि जी फिफ्टी परसेंट या शायद पता नहीं फिफ्टी परसेंट से ज्यादा अपनी जो इनकम है वो गरीबों के लिए या अनाथ बच्चों के लिए या भूखों के लिए वो अपना सारा दान कर देते हैं। तो हमने ये सुना। उसके अलावा इस video में मैं डेफिनेटली जाहिर बात है टॉपिक से हट के video थी और Lawrence Bishnoi को डिस्कस करना इसलिए जरूरी था कि इस टाइम वो एक गैंगस्टर या इस तरीके से नहीं रहा, वो एक पॉलिटिकल भी एक समझ ले पर्सनैलिटी समझ ले या पॉलिटिक्स में उसका इतना रद्द अमल सामने आ रहा है कि डिस्कस करना जरूरी है कि कनाडा अगर Lawrence Bishnoi को डिस्कस कर सकता है तो मैं भी जाहिर बात है डिस्कस कर सकता हूं। और मेरे अलावा pakistan का मेन स्ट्रीम मीडिया, मैं साथ स्क्रीनशॉट लगा दूंगा कि मेन स्ट्रीम मीडिया पे बाकायदा तौर पे कहा जा रहा है कि Lawrence Bishnoi की पूरी दुनिया में दहशत, Lawrence Bishnoi के डर से सलमान खान जो है वो कांप गए, ये हो गया वो हो गया, ये सब चीजें हमारा मीडिया का डिस्कस कर रहा है। तो मैंने भी सोचा कि क्यों ना नाज़िया इलाही खान से इसके ऊपर ओपिनियन ली जाए। आप लोगों की Lawrence Bishnoi के हवाले से क्या ओपिनियन है, सलमान खान के हवाले से क्या ओपिनियन है, मुनव्वर फारूकी या जितने भी लोग इस video में जिनको जिक्र किया गया, जिनको बारे में डिस्कशन की गई, आप लोगों की क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और मेरी पर्सनल ओपिनियन की बात की जाए तो मैं यही कहूंगा जो भी काम है, चाहे pakistan हो, India हो, दुनिया, जी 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 जी
लास्ट में कुछ बोलना चाहती हूँ सर।
आपने दो बातें कही हैं जो मुझे क्लियर करना बहुत जरूरी है। पहला, सलमान खान की जितनी इनकम है, अगर वो वाकई में हाँ, तो वो वो क्लियर करना बहुत जरूरी है, इसलिए मैंने इंटरवीन किया है, I am so sorry.
मैंने ये जो सुना है जी, ठीक है,
Salman Khan की जितनी इनकम है, अगर वाकई में वो उसका आधा निकाल करके गरीबों में दे देता तो मुसलमान कभी गरीब रहते ही नहीं।
ठीक है,
हमारे Bharat के 25 करोड़ मुसलमान कभी गरीब रहते ही नहीं। कोई गटर में सो, गटर के ऊपर ठेले पर सो नहीं रहा होता, और किसी की बेटी ऑर्फन स्कूल में नहीं बल्कि बड़े बड़े अंग्रेजी स्कूल में जाकर के पढ़ाई कर रही होती। अब आती है दूसरी बात, तो सलमान खान का झूठ मैंने आपके सामने रख दिया। अब आती है दूसरी बात, Lawrence Bishnoi ना पॉलिटिशियन था, ना पॉलिटिशियन है, ना पॉलिटिशियन होगा।
नहीं बिल्कुल
ये ये मोदी ये मोदी की सरकार है, ये इंदिरा गांधी और राजीव गांधी की सरकार नहीं है, ये मनमोहन सिंह की सरकार नहीं है जो यासिन मलिक के साथ बैठ करके दस्तरख्वान पे मुर्गा तोड़ा जाएगा। ये मोदी की सरकार है। मोदी सर, मोदी मोदी जी की सरकार में, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी की सरकार में गैंगस्टर गैंगस्टर ही होता है, गुंडा गुंडा ही होता है, मर्डरर मर्डरर ही होता है, और देश से प्यार करने वाला देश का प्रेमी ही होता है।
ठीक हो गया। आप लोगों की क्या ओपिनियन है इसके ऊपर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो दूसरी तमाम वीडियो से हट के है, इसलिए पसंद भी आई होगी। नो डाउट बहुत से लोगों को ऐसा लगा होगा, मे भी बहुत से लोग Lawrence Bishnoi को पसंद ना करते हो और वो बोलते होंगे भाई आपने ये वीडियो की क्यों की। बहुत से लोग Lawrence Bishnoi को पसंद करते हो, सलमान खान को ना पसंद करते हो, वो लोग ये बोलें कि आपने ये वीडियो क्यों की। लेकिन मैं, मेरा काम था सवाल रखना, नाजिया जी ने अपनी ओपिनियन दी, आप नाजिया जी से भी डिसएग्री कर सकते हैं, मेरी भी अगर किसी ओपिनियन से आप डिसएग्री करना चाहें तो कर सकते हैं। इवन आप में से कोई भी लोग, कोई भी, चाहे pakistan से हो, India से हो या दुनिया के किसी भी कंट्री से हमें देख रहे हैं, हमारी किसी बात से डिसएग्री करते हैं, उन्हें मैं ओपनली कहता हूं कि आप हमारे प्लेटफॉर्म पे आ सकते हैं, विद लॉजिक अपनी बात रख सकते हैं। तो यहीं पे वीडियो को वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज।
वंदे मातरम, Bharat माता की जय।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा Nazia Khan ने देश विरोधियों को जम के एक्सपोज किया और बात की Salman Khan versus Lawrence Bishnoi की। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसे किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.